A very special good morning to all of you. स्वागत है आपका हमारे चैनल Study With Abhimaan में। तो आज मैं आप लोगों के लिए UP Board Exam 2021 के लिए यानी 2021 के लिए Class 10th के लिए मैथमेटिक्स के एक मोस्ट इंपॉर्टेंट चैप्टर त्रिकोणमिति का परिचय यानी इंट्रोडक्शन टू ट्राइग्नोमेट्री का पार्ट सिक्स लेकर आया हूँ। और ये आपका अध्याय आठ है यानी चैप्टर नंबर एट। तो इससे पहले मैंने इस चैप्टर के फाइव पार्ट्स ऑलरेडी अपलोड कर दिए हैं। अगर अभी तक आप लोगों ने उन वीडियोस को नहीं देखा है तो आप चैनल पे जाकर उन वीडियोस को देख सकते हैं। और मैंने मैथमेटिक्स की प्लेलिस्ट भी बना दी है, आप चैनल पे जाकर उस प्लेलिस्ट को चेक कर लीजिएगा, आपको वहाँ पे सभी वीडियोस लाइन से मिल जाएंगी। तो चलिए फिर आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इससे पहले पार्ट फाइव में मैंने आप लोगों को इस चैप्टर के टोटल फोर क्वेश्चन सॉल्व कराए थे। तो आज की इस वीडियो में हमें क्वेश्चन नंबर फाइव से सॉल्व करना है। तो वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि हमारे चैनल पर Class 10th के सभी सब्जेक्ट्स की प्रिपरेशन बिल्कुल फ्री में करवाई जाती है। आपको कुछ नहीं करना, बस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है और अपनी स्टडी स्टार्ट कर लेनी है। और मैंने आप लोगों की क्लासेस का टाइम टेबल ऑलरेडी अपलोड कर दिया है, यानी आप लोगों को ये बता दिया गया है कि किस दिन आप लोगों की किस सब्जेक्ट की क्लासेस चलने वाली है। तो अगर अभी तक आप लोगों ने टाइम टेबल वाली वीडियो नहीं देखी है तो चैनल पे जाकर उस वीडियो को देख लीजिएगा। तो चलिए फिर आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव यहाँ पे दिया क्या है। तो क्वेश्चन नंबर फाइव आप लोगों को अपनी स्क्रीन के ऊपर दिख रहा होगा, जो कि आपका मॉडरेट लेवल का है और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, तो यहाँ पे देखिए क्वेश्चन क्या लिखा है। क्वेश्चन है, यदि tan theta is equal to A upon B तो सिद्ध कीजिए कि बी सेक थीटा अपॉन में A cosec theta is equal to one. तो हमें ये यहाँ पे सिद्ध करना है। तो चलिए क्वेश्चन को सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले हमें दिया क्या हुआ है, हमें दिया है कि tan theta is equal to A upon B, तो ये मैंने यहाँ पे लिख दिया जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे। और हमें सिद्ध क्या करना है, हमें सिद्ध करना है कि बी सेक थीटा अपॉन में A cosec theta is equal to one. तो यही मैंने यहाँ पे लिख दिया कि सिद्ध करना है बी सेक थीटा अपॉन में A cosec theta is equal to one. तो चलिए फिर हम इस क्वेश्चन को आगे सॉल्व करते हैं। तो आगे क्या हो जाएगा, तो देखिए हम यहाँ पे बाएं पक्ष को लेकर चलेंगे, यानी जो आपका ये है बी सेक थीटा अपॉन में ए कोसेक थीटा, इसको हम लेकर चलेंगे और लास्ट में हम बराबर एक यहाँ पे इसको सिद्ध कर देंगे, यानी प्रूव कर देंगे। तो बायां पक्ष इज इक्वल टू मैंने यहाँ पे लिखा बी सेक थीटा और अपॉन में ए कोसेक थीटा, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे। तो यहाँ पे देखिए ऊपर क्या लिखा है, बी सेक थीटा। अब बी के बाद यहाँ पे ना प्लस लगा है ना माइनस ना डिवीजन का साइन, इसका मतलब ये आपका इनटू में है, ध्यान रखिएगा। तो बी फिर उसके बाद इनटू का साइन लगाया, अब सेक थीटा लिखा है।
तो सेक थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, सेक थीटा को हम लिख सकते हैं वन अपॉन कॉस थीटा। ये मैंने आपको पार्ट वन में बताया हुआ है, डिटेल में मैंने आप लोगों को बताया था। तो सेक थीटा की जगह हम क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन कॉस थीटा। तो ये मैंने यहाँ पे कर दिया, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे। अब इसी तरीके से आप देखिए अपॉन में यहाँ पे लिखा है ए कोसेक थीटा, ए के बाद ना प्लस है ना माइनस है ना डिवीजन का साइन, इसका मतलब इंटू में है आपका। तो देखिए ए, फिर यहाँ पे इंटू का साइन लगाया। अब कोसेक थीटा, तो कोसेक थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, कोसेक थीटा को हम लिख सकते हैं वन अपॉन साइन थीटा। ये भी मैंने आपको पहले बताया हुआ है। तो कोसेक थीटा की जगह वन अपॉन साइन थीटा आपका हो जाएगा, जैसा कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे। अब चलिए आगे सॉल्व करेंगे। तो देखिए is equal to यहाँ पे लगाया, तो देखिए b into one upon cos theta, तो b की मल्टीप्लाई वन में करवा दीजिए तो b ही आएगा और अपॉन में आपका कॉस थीटा होगा, यानी b अपॉन कॉस थीटा आपका हो गया। फिर इसके बाद अपॉन में देखिए a into one upon sine theta है, तो देखिए a की मल्टीप्लाई वन में करवा दीजिए तो a ही आएगा और अपॉन में साइन थीटा आपका हो जाएगा। ये हो गया ना। अब इसके बाद वाले स्टेप को बहुत ही ध्यान से समझिएगा, is equal to मैं आगे यहाँ पे सॉल्व कर दे रहा हूँ। तो देखिए जो आपका ये ए साइन थीटा है ना, इसको हम ऊपर भेज देंगे। ऊपर भेजेंगे तो क्या हो जाएगा, मल्टीप्लाई में हो जाएगा और ये पलट जाएगा, यानी अगला स्टेप आपका क्या हो जाएगा, अगला स्टेप मैं ऊपर सॉल्व कर दे रहा हूं। तो देखिए बी अपॉन में कॉस थीटा, ये तो है ही, ठीक है, बी अपॉन कॉस थीटा है ही, और ए अपॉन साइन थीटा को जब ऊपर भेजेंगे तो ये मल्टीप्लाई में हो जाएगा और साइन थीटा हो जाएगा और अपॉन में आपका यहाँ पे ए हो जाएगा। यानी ये जो था पहले था ए अपॉन साइन थीटा, जब इसको ऊपर अंश में भेज दिया तो ये पलट गया, साइन थीटा ऊपर और ए नीचे आ गया। ये is equal to यहाँ पे लगाया, इसके बाद ये वाला स्टेप आएगा, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे b upon cos theta into sine theta upon a है, तो हम क्या करेंगे, ये जो b upon ए है इसको पहले लिख लेंगे। तो देखिए यहाँ पे ये b upon ए कर दिया ना, फिर इसके बाद इंटू का साइन, यानी ये इंटू लगा हुआ है ना, फिर इसके बाद साइन थीटा और अपॉन कॉस थीटा हो जाएगा। ये देखिए sine theta upon cos theta ये आपका हो गया। तो I hope आप लोग समझ पाए होंगे कि ये कैसे आया। अब चलिए आगे सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, आगे सॉल्व करेंगे तो देखिए is equal to b upon a, ये तो ऐसे ही रहेगा, और इंटू यहाँ पे लगा है, ये इंटू ना, ठीक है, इंटू आपका लगा हुआ है, और साइन थीटा अपॉन में कॉस थीटा, तो sine theta upon cos theta is equal to tan theta होता है। ये फॉर्मूला मैंने आपको पहले ही पार्ट वन में बता दिया है, ठीक है। तो b upon a into tan theta आपका यहाँ पे हो गया। अब हमें क्वेश्चन में टेन थीटा की वैल्यू दी गई है, मैं आपको दिखाता हूँ क्वेश्चन में। चलिए देखिए हमें दिया है कि tan theta is equal to a upon b, ये देखिए ऊपर tan theta is equal to a upon b हमें क्वेश्चन में दिया गया है, तो इसी वैल्यू को हम यहाँ पे रख देंगे। तो देखिए हमारा आया b upon a into tan theta, तो टेन थीटा की वैल्यू हमें क्वेश्चन में ए अपॉन बी दी गई है, जैसा कि मैंने यहाँ भी लिख दिया है। तो देखिए b upon a into टेन थीटा की वैल्यू ए अपॉन बी हम रख देंगे। तो देखिए यहाँ पे टेन थीटा की जगह ए अपॉन बी रख दिया मैंने ना। अब देखिए ये आपका इंटू में है ना, यहाँ पे इंटू लगा हुआ है, तो ये बी से बी और ये ए से ए कैंसिल हो जाएगा और इज इक्वल टू वन आ जाएगा। यानी हमने यहाँ पे प्रूफ कर दिया, वन आ गया ना, दाहिना पक्ष हमें मिल गया, दायां पक्ष मिल गया। हमें एक प्रूफ करना था और हमने एक यहाँ पे प्रूफ कर दिया और यही आपका इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। तो देखिए हमें यहाँ पे यही सिद्ध करना था कि बी सेक थीटा अपॉन में A cosec theta is equal to one. तो देखिए लास्ट में मैंने यहाँ पे वन प्रूव कर दिया है, ये आपका दाहिना पक्ष आ गया। तो I hope आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आया होगा। क्वेश्चन आपका इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा। इस क्वेश्चन की प्रैक्टिस दो से तीन बार कर लीजिएगा, आपके Board Exam में पूछा जा सकता है। ठीक है, तो I hope आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। अब चलिए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन आज का क्या दिया है, यानी क्वेश्चन नंबर छठा, क्योंकि पांचवा मैंने अभी आपको कराया, फिर इसके बाद आपका यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स आएगा। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स आपका यहाँ पे दिया है, यदि sine theta is equal to one by two तो सिद्ध कीजिए कि three sine theta minus four sine cube theta is equal to one. ये भी आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करना स्टार्ट करते हैं। तो हमें यहाँ पे दिया क्या है, हमें दिया है sine theta is equal to one by two, ये हमें दिया गया है। और हमें सिद्ध क्या करना है, हमें सिद्ध करना है three sine theta minus four sine cube theta is equal to one. तो ये मैंने यहाँ पे लिख दिया कि सिद्ध करना है three sine theta minus four sine cube theta is equal to one, ये हमें सिद्ध करना है। चलिए इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करते हैं। तो यहाँ भी हम बायां पक्ष लेकर चलेंगे, ये वाला इतना, यानी यहाँ पे मैंने लिखा बायां पक्ष बराबर three sine theta minus four sine cube theta, इसको लेके हम चलेंगे और लास्ट में बराबर एक हम यहाँ पे प्रूव कर देंगे, यानी सिद्ध कर देंगे। तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो देखिए three sine theta minus four sine cube theta ये आपका है। अब क्वेश्चन में देखिए sine theta is equal to one by two हमें दिया गया है, मैं आपको ऊपर दिखा देता हूँ, ये देखिए हमें यहाँ पे दिया है sine theta is equal to one by two. तो देखिए हमें sine theta is equal to one by two दिया है, तो जहां जहां पे आपका यहाँ पे साइन थीटा आएगा वहां पे हम क्या कर देंगे, साइन थीटा की जगह हम रख देंगे वैल्यू को एक बटे दो। इतना काम हमें यहाँ पे करना है और ये क्वेश्चन आप लोगों का बड़े आसानी से सॉल्व हो जाएगा। तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो देखिए थ्री, तो यहाँ पे थ्री रखा, ठीक है। अब ये इंटू में है आपका, ध्यान रखिएगा, यहाँ पे प्लस माइनस और भाग का निशान तो लगा नहीं है, इसका मतलब इंटू में है, तो थ्री इंटू साइन थीटा यहाँ पे लिखा है और साइन थीटा बराबर हमें एक बट्टे दो दिया है, तो साइन थीटा की जगह एक बटे दो यहाँ पे मैंने रख दिया। फिर इसके बाद माइनस का साइन फोर है तो फोर तो ऐसे ही रहेगा, और देखिए फोर के बाद यहाँ पे ना प्लस ना माइनस ना भाग, इसका मतलब इंटू में है तो फोर इंटू, अब यहाँ पे साइन क्यूब थीटा दिया है, साइन क्यूब थीटा यानी यहाँ भी साइन थीटा है आपका। तो देखिए sine theta is equal to one by two, तो वन बाई टू तो रख देंगे, लेकिन यहाँ पे क्यूब लगा है तो यहाँ पे वन बाई टू का क्यूब हो जाएगा, जैसा कि आप लोग देख पा रहे होंगे। अब चलिए इसको आगे सॉल्व करते हैं तो क्या हो जाएगा, तो तीन की मल्टीप्लाई एक बटे दो में करवाएंगे तो क्या हो जाएगा, तीन एकन्नम तीन बटे दो तो आपका रहेगा, यानी तीन बटे दो यही तो आपका आएगा, तीन बटे दो हो गया। फिर इसके बाद माइनस का साइन लगाइए, यहाँ पे माइनस लगाया, फिर देखिए फोर इंटू है, ठीक है, फोर इंटू ये ऐसे कर दिया, one by two, one by two का क्यूब है, तो देखिए एक का क्यूब तो एक ही होता है और दो का क्यूब आपका आठ होता है, क्योंकि दो गुणे दो गुणे दो आप कराएंगे, दो दूनी चार दूनी आठ ही तो आएगा, तो यहाँ पे आठ आ गया। और एक का गुणा तीन बार करवाएंगे तो आपको एक ही मिलेगा, उससे कोई फर्क होगा नहीं। तो देखिए वन बाई टू का क्यूब आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे वन बाई एट हो गया ना। अब चलिए आगे इसको सॉल्व करते हैं तो क्या हो जाएगा, तो देखिए थ्री बाई टू, ठीक है, ये किया, फिर उसके बाद माइनस, अब यहाँ पे देखिए ये फोर वन ज़ा फोर और फोर टू ज़ा एट, तो बचा क्या एक बटे दो, तो यहाँ पे देखिए एक बटे दो ये लिख दिया, ठीक है। अब आगे सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए तीन बटे दो में से एक बटे दो को लेस कर देंगे, तो देखिए यहाँ पे हर समान है तो डायरेक्ट मैं यहाँ पे यहाँ पे घटा दे रहा हूँ, तो तीन बटे दो में से एक बटे दो को लेस करेंगे तो आपका यहाँ पे आएगा दो बटे दो, यानी तीन में से एक को लेस करेंगे तो दो ही तो आएगा और अपॉन में दो तो रहेगा ही, क्योंकि यहाँ पे हर समान है तो दो रहेगा, दो बटे दो हो गया ना। अब इसको सॉल्व कीजिए, दो एकन्नम दो और यहाँ पे ये भी दो एकन्नम दो, यानी एक बटे एक बराबर आपका यहाँ पे एक ही आएगा, ठीक है। तो देखिए हमने यहाँ पे इसको सिद्ध कर दिया, एक हमें मिल गया कि नहीं मिल गया, हमें एक मिल गया, यही हमें यहाँ पे सिद्ध करना था। हमने यहाँ पे क्या किया लास्ट में, देखिए थ्री बाई टू था और माइनस वन बाई टू था, ठीक है। आप देखिए यहाँ पे दो है, हर समान है, आप इसका अगर एलसीएम लेंगे तो दो ही आएगा, उससे कोई फर्क पड़ेगा नहीं। और तीन में से हम क्या करेंगे, एक को लेस कर देंगे तो दो बटे दो हो जाएगा, सॉल्व करेंगे तो बराबर हमें यहाँ पे एक मिल जाएगा, ठीक है, एक मिल जाएगा और यही आपका यहाँ पे दायां पक्ष हो जाएगा, यही हमें प्रूव करना था। चलिए मैं आपको ऊपर दिखा देता हूँ कि three sine theta minus four sine cube theta is equal to one हमें प्रूव करना था, हमने यहाँ पे लाके इसको प्रूव कर दिया है। तो I hope आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन आपका ये भी इंपॉर्टेंट है, आपके Board Exam में पूछा जा सकता है। जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि मैं यहाँ पे बेसिक लेवल से स्टार्ट करूंगा और हाई लेवल के क्वेश्चंस मैं आप लोगों को सॉल्व कराऊंगा। तो कल मैंने आपको बेसिक क्वेश्चन सॉल्व कराए थे, तो आज मैं आपको यहाँ पे उससे मीडियम लेवल के क्वेश्चंस लेकर आया हूँ।
अब चलिए देखते हैं next question, question number seven. तो क्वेश्चन नंबर सेवन आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा होगा। तो इस क्वेश्चन को बताने से पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि यहाँ पे कुछ स्टूडेंट्स ये कह रहे हैं कि सर डेली मैथ की क्लास करवाइए, ठीक है। तो मैं आप लोगों को बता दूं कि आप लोगों की मैथ की क्लास 12 सितंबर के बाद से, 12 सितंबर के बाद से आप लोगों की जो मैथ की क्लास होगी वो डेली होगी, यानी हफ्ते में सात दिन होते हैं, सातों दिन आप लोगों की मैथमेटिक्स की क्लास होगी, लेकिन 12 सितंबर के बाद, यानी 12 सितंबर के बाद से मैं डेली आप लोगों को मैथ पढ़ाऊंगा, जिससे आप लोगों का, आप लोगों का सिलेबस जल्द से जल्द फिनिश हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन। तो क्वेश्चन नंबर सेवन आप लोगों को यहाँ पे दिख रहा होगा, यहाँ पे लिखा है यदि tan theta plus cot theta is equal to दो यानी टू, तो tan square theta plus cot square theta का मान ज्ञात कीजिए। तो हमें यहाँ पे tan square theta plus cot square theta का मान ज्ञात करना है। तो चलिए फिर हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हमें यहाँ पे दिया क्या है, हमें दिया है tan theta plus cot theta is equal to two. तो ये मैंने यहाँ पे सबसे पहले लिख दिया। तो इसी को हम सॉल्व करते हुए चलेंगे, अभी हमारा ये tan square theta plus cot square theta का मान हमें मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ पे मैंने क्या किया, सबसे पहले आपको क्या करना है, जो आपको यहाँ पे दिया था tan theta plus cot theta is equal to two, इसको यहाँ पे सबसे पहले लिख दीजिए, ये लिख दिया। अब हम क्या करेंगे, दोनों पक्षों का वर्ग कर देंगे, ठीक है। मैंने यहाँ पे लिखा ना कि दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, तो वर्ग करेंगे तो क्या हो जाएगा, tan theta plus cot theta का होल स्क्वायर हो जाएगा, क्योंकि हम यहाँ पे वर्ग कर रहे हैं, is equal to दो है तो दो का यहाँ पे स्क्वायर हो जाएगा। तो दोनों पक्षों का वर्ग हमने यहाँ पे कर दिया है। अब चलिए आगे इसको सॉल्व करेंगे। तो देखिए ये आपका किस फॉर्म में लिखा है, ये आपका लिखा है ए प्लस बी के होल स्क्वायर के फॉर्म में। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर, इसका सूत्र क्या होता है, A square plus B square और प्लस टू ए बी होता है। ये फॉर्मूला आप लोगों ने छोटी क्लासेस में पढ़ा होगा, ठीक है। तो इसी फॉर्मूले को हम यहाँ पे अप्लाई कर देंगे, यानी tan theta plus cot theta का होल स्क्वायर है तो इसी फॉर्मूले को हम यहाँ पे अप्लाई कर देंगे। तो क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर। तो देखिए ए आपका यहाँ पे टेन थीटा है और बी आपका यहाँ पे कॉट थीटा है, ये भी ध्यान रखिएगा। तो ए स्क्वायर मतलब आपका क्या हो जाएगा, टेन स्क्वायर थीटा, क्योंकि ए की वैल्यू यहाँ पे टेन थीटा है, स्क्वायर है तो tan square theta plus B square मतलब क्या हो जाएगा आपका कॉट स्क्वायर थीटा, फिर प्लस टू, तो प्लस टू, फिर इसके बाद ए बी, तो ए की वैल्यू टेन थीटा, बी की वैल्यू कॉट थीटा, ये हो गया। और इज इक्वल टू दो का स्क्वायर क्या हो जाएगा, चार हो जाएगा ना, दो गुणे दो करेंगे तो आपको चार ही तो मिलेगा। तो इसी फॉर्मूले का हमें यहाँ पे यूज करना था, ये आपको ध्यान रखना। तो यहाँ पे चार हो गया। अब देखिए आगे सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, तो देखिए tan square theta plus cot square theta plus two tan theta, यहां तक तो ऐसे ही रहेगा। कॉट थीटा कॉट थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, कॉट थीटा को हम लिख सकते हैं वन अपॉन टेन थीटा, ये हम लिख सकते हैं। ये मैंने आपको पार्ट वन में डिटेल में बताया हुआ है, वीडियो जाके देख लीजिएगा। तो कॉट थीटा को हम क्या लिख सकते हैं, देखिए कॉट थीटा को वन अपॉन टेन थीटा ये मैंने लिख दिया ना, और इज इक्वल टू फोर आपका यहाँ पे रहेगा ही, ठीक है। अब अगले स्टेप में आएंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए टेन स्क्वायर थीटा ऐसे ही रहेगा प्लस कॉट स्क्वायर थीटा ये भी आपका ऐसे रहेगा। अब ये देखिए ये इंटू में है तो ये टेन थीटा ये टेन थीटा आपका कैंसिल हो जाएगा, तो टू इंटू वन यानी यहाँ पे प्लस टू आपका हो जाएगा और इज इक्वल टू फोर, ये तो यहाँ पे रहेगा ही, ये टेन थीटा से ये टेन थीटा कैंसिल हो चुका है, ध्यान रखिएगा इंटू में था यहाँ पे, ठीक है। अब आगे सॉल्व करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए tan square theta plus cot square theta ये तो आपका ऐसे ही रहेगा, और ये प्लस टू है ना, इसको बराबर के इधर भेजेंगे, बराबर के इधर भेजेंगे तो इधर आके ये माइनस हो जाएगा, यानी चार में से दो यहाँ पे लेस हो जाएगा, यानी घट जाएगा। तो देखिए tan square theta plus cot square theta is equal to four minus two. अब आगे सॉल्व करेंगे तो tan square theta plus cot square theta is equal to चार में से दो को लेस कर देंगे, दो आ जाएगा ना, दो आया कि नहीं आया, दो आ गया ना, और यही आपका इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा। यही हमें यहाँ पे निकालना था कि tan square theta plus cot square theta is equal to two. मैं आपको दिखा देता हूँ, देखिए ये मैं आपको क्वेश्चन दिखा देता हूँ। हमें यहाँ पे क्या निकालना था, हमें यहाँ पे निकालना था कि टेन स्क्वायर थीटा, ठीक है, tan square theta plus cot square theta, इसी का मान हमें निकालना था, tan square theta plus cot square theta, इसी का मान निकालना था। और हमारा मान यहाँ पे क्या निकला, देखिए ये हमें यहाँ पे मान मिला tan square theta plus cot square theta is equal to two. तो I hope आप लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आ गया होगा। तो आज की इस वीडियो में मैंने आपको यहाँ पे टोटल तीन क्वेश्चन सॉल्व कराए हैं। अगर इन तीन क्वेश्चन में से आपको कोई क्वेश्चन ना समझ में आया हो तो आप मुझसे कमेंट करके पूछ सकते हैं, ठीक है। अगर आपको थोड़ा सा भी डाउट होगा ना तो कमेंट करके मुझे बता दीजिएगा, वो क्वेश्चन मैं आपको दोबारा सॉल्व करवा दूंगा। तो अगर आज की इस वीडियो को में आपको कोई चीज़ ना समझ में आई हो तो कमेंट करके बता दीजिएगा। और अगर आज की वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और साथ ही साथ हमारे चैनल Study with Abhimaan को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, ठीक है। तो अभी ये आपका चैप्टर फिनिश नहीं हुआ है, जैसा कि मैंने आपको पहले बताया था कि ये चैप्टर आपका काफ़ी लंबा है और इसमें कई क्वेश्चंस दिए गए हैं, तो मैं आपको सभी क्वेश्चन डिटेल में सॉल्व करवा दूंगा। और जैसा कि मैंने आपको बताया कि बारह सितंबर के बाद से आप लोगों की क्लासेस डेली होंगी, तो आपका सिलेबस जल्द से जल्द कंप्लीट हो जाएगा, आप उसकी टेंशन मत लीजिएगा। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.